हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग सीखेंगे बहुत ही आसान विधि से ढकनेसर बनाना। ये बिहार का बहुत ही प्रसिद्ध व्यंजन है और ये बहुत ही जल्दी बन भी जाता है। तो आप लोग इसको एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज्यादा अच्छा भी लगेगा और जल्दी भी तैयार होगा। तो चलिए आज की recipe स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड, ढकनेसर बनाने के लिए सबसे पहले जो सामग्री लगता है वो है चावल का आटा। मैंने दो कटोरी कम से कम चावल का आटा लिया हुआ है और इसमें दूध डालना है। फ्रेंड्स, दूध के सहायता से ही इस घोल को तैयार करना है। अगर दूध ना हो तो पानी से भी इसको घोला जा सकता है। और जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास अवेलेबल हो, जैसे काजू, बादाम, पिस्ता, केसर, जो भी ड्राई फ्रूट्स हो आप उसको इसमें डाल सकते हैं। फिर कम से कम एक चम्मच बेकिंग सोडा इसमें डाल लेना है और चम्मच के सहायता से इसको धीरे-धीरे घोल बना लेना है। फ्रेंड्स, इसको कम से कम पाँच से सात मिनट तक इस घोल को घोलना है और जब पाँच से सात मिनट हो जाए तो इसको ढककर रख देना है। फिर उसके बाद फिर दो से तीन मिनट घोलना है। अब उसके बाद में तवे को गर्म करना है और घी या ऑयल लगा देना है ऊपर से और फ्लेम को हमेशा मीडियम ही रखना है। फिर कलछी के सहायता से इसको इस तरह डाल देना है तवे पर और थोड़ा-थोड़ा इसको फैला देना है। फिर प्लेट या कटोरी से इसको इस तरह ढक देना है और जब दो से तीन मिनट हो जाए तो एक बार कटोरी हटा कर देख लीजिए कि पका है कि नहीं पका है और देखते हैं फ्रेंड्स इसको पलट कर कि पका है कि नहीं। फिर इसको जैसे देख सकते हैं ये पलटने के लिए अब रेडी है। अब इसको देख सकते हैं पक चुका है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह का दोनों साइड में इसको पका लेना है। इसको दोनों साइड में अच्छे से पका लेना है और उसके बाद में एक स्पून के सहायता से इसको इसमें होल बना लेने हैं छोटे-छोटे, जैसा कि देख सकते हैं। उसके बाद में मैंने सारे इसी तरह का तैयार कर लिए हैं। देख सकते हैं जितने भी मैंने जितना भी घोल तैयार किया हुआ था सबका मैंने इसी तरह का बना लिया है। फिर चाशनी बनाने के लिए एक कटोरी चीनी और एक गिलास पानी डालना है। फ्रेंड्स, ये आ, इसमें तार या एक तार या दो तार इसमें चाशनी नहीं तैयार करना है। इसमें बस पाँच से छः मिनट इसको सिर्फ उबालना है और हल्का जब चिपचिपा हो जाए तो गैस को ऑफ कर लेना है। और जैसे देख सकते हैं ये पूरी तरह से रेडी है और एक एक करके इसको इसमें डुबो देना है। सारी जितनी भी बनी हुई हैं सबको धीरे धीरे इसमें डाल देना है और कम से कम पाँच से सात मिनट या दस मिनट इसको इसी चाशनी में इसको डुबा करके रखना है ताकि जो भी चाशनी है अच्छे से इसमें सोख जाए। जैसा कि देख सकते हैं पाँच से सात मिनट हो चुका है और ये पूरी तरह से रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इसको आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आता है और ईजिली बन भी जाता है और इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। अगर झटपट कुछ बनाना चाहते हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत अच्छा है। तो एक बार ज़रूर इसको आप ट्राई कीजिए और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा।
फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल के आइकन को दबाना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दीजिए हमें इजाजत, बहुत बहुत धन्यवाद।